Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो का टॉपिक है email. email जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, चाहे आप कहीं पे वर्किंग हो या आप स्टूडेंट हैं। सभी एग्जाम में, इंटरव्यू में email से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस सिंगल वीडियो में हम email टॉपिक को अच्छे से क्लियर करने वाले हैं। पहले हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, फिर आपका मॉक टेस्ट होगा, यानी कि इसी वीडियो में आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो वीडियो आपको कंप्लीट देखना है। आपने देखा होगा हमारे चैनल पे email एंड इंटरनेट टॉपिक पे दो वीडियो अपलोडेड है, एक 2022 में अपलोड की गई थी और एक 2023 में, जिसे अब तक लाखों लोगों ने देखा है और अपने फीडबैक को शेयर किया है। इन वीडियोस में कौन-कौन से क्वेश्चन डिस्कस किए गए थे, अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से देख सकते हैं। विदाउट डिले आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज email. अगर आप email के बारे में पढ़ रहे हैं तो email क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे ए, बी, सी और डी दिया गया है। हम विदाउट टाइम वेस्ट किए आपको डायरेक्ट आंसर बताएंगे। A, method of exchanging messages via electronic devices. Electronic devices के माध्यम से मैसेजेस को एक्सचेंज करने के मेथड को email कहते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, email स्टैंड्स फॉर। ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। तो यहाँ पे ए, बी, सी और डी दिया गया है, बताइए इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट्स इसका आंसर जानते हैं, तो राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आपने सोचा है, electronic mail, C. Which of the following mode we use to deliver email. Email deliver करने के लिए हम निम्नलिखित में से किस माध्यम का उपयोग करते हैं? तो दिया गया है courier, computer, fax, post. Answer क्या होगा? बी, कंप्यूटर। यहाँ पे कंप्यूटर में मोबाइल आ सकता है, लैपटॉप आ सकता है, ये सारी चीज़ें जिसके माध्यम से हम जो है email को डिलीवर करते हैं। What is the full form of fax? आपने मूवीज में देखा होगा फैक्स मशीन होती है, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो राइट आंसर क्या होगा? A, far away xerox. What is included in an email address? Email पते में क्या शामिल है? तो दिया गया है domain name followed by users name, users name followed by domain name, C है users name followed by postal address, D है users name followed by street address. Answer क्या होगा? B, users name followed by domain name. ये दो चीज़ें जो है एक email एड्रेस में इंक्लूडेड होती है। आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा क्लियरिटी होगा। Email address is made up of, email पता जो है किससे बना होता है? तो राइट आंसर क्या होगा? बी, टू पार्ट्स से। अब ये दो पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं? तो यूजर नेम होता है फॉलोड बाय डोमेन नेम होता है।
Which of the following with reference to email is incorrect? क्या बताना है? email के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो कैसे पता चलेगा? जब आप रीड करेंगे। तो फटाफट से रीडिंग करना स्टार्ट कीजिए। राइट आंसर क्या होगा? B, the first part of an email address consist of the domain name. हमने क्या पढ़ा कि एक email एड्रेस दो पार्ट से बना होता है। फर्स्ट पार्ट में क्या आता है? यूजर्स नेम आता है। सेकेंड पार्ट में डोमेन नेम आता है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि email एड्रेस का जो फर्स्ट पार्ट होता है उसमें डोमेन नेम इंक्लूडेड है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट दिया गया है email के बारे में। A, each email address in the world is unique, ये email एड्रेस के बारे में बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, यानी कि हर email एड्रेस जो होता है दुनिया का यूनिक होता है। सी देखिए, an email is an online message delivery system, तो ये भी सही है, email एक ऑनलाइन मैसेज डिलीवरी सिस्टम है। सी देखिए, Gmail is a free web based email service, तो ये भी बिल्कुल सही है। जीमेल यानी कि गूगल मेल जो है एक free web based email service है। तो ए, सी और डी email के बारे में करेक्ट है और बी जो है इनकरेक्ट है। क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछिएगा। Usually the email address is in, आमतौर पर email पता जो है किसमें होता है, किस फॉर्म में होता है, कहने का मतलब ये है। तो यहाँ पे दिया गया है लोअर केस, यानी कि small letter, upper case, capital, proper case और डी है ऑल ऑफ दिस. तो आंसर क्या है? ए लोअर केस में होता है, यानी कि स्मॉल लेटर में होता है, जो रीड करने में इजी होता है। तो जनरली यही देखा जाता है। Which of the following term is associated with internet और email? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द Internet और email से संबंधित है? तो यहाँ पे दिया गया है A plotter, B slide presentation, C bookmark और डी है पाई चार्ट। करेक्ट आंसर क्या होगा? सी बुकमार्क। बुकमार्क जो होता है ये Internet और email दोनों से एसोसिएटेड होता है, संबंधित होता है। जब आप Internet पे किसी भी चीज़ को सर्च करके रीड करते हैं और आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिल जाता है, आप उसे फ्यूचर रेफरेंस के लिए सेव करके रखना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं, बुक मार्क करते हैं। सिमिलरली email में भी अगर आपकी कोई बहुत इंपॉर्टेंट email है, आप चाहते हैं कि इसे मैं ऐसे जगह पे रखूं जिसे बहुत ही आसानी से नेक्स्ट टाइम खोज पाऊं, तो आप उस email को बुक मार्क कर सकते हैं। लेकिन plotter, slide presentation, pie chart ये सभी Internet और email से संबंधित नहीं है।
Which of the following options is generally used to view and manage emails received? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आमतौर पर प्राप्त email को देखने और मैनेज करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? ए, इनबॉक्स। इनबॉक्स में क्या होता है, जो email आपको रिसीव होती है वो स्टोर होती है, तो यहाँ से आप उस email को व्यू कर सकते हैं और मैनेज भी कर सकते हैं। Deleted emails are stored in, हटाए गए email कहाँ स्टोर होते हैं? तो सबसे पहले राइट आंसर बी होगा, ट्रैश फोल्डर में। आपने कई बार एग्जाम में देखा होगा क्वेश्चन पूछा गया है, आपके कंप्यूटर से अगर कोई फाइल या फोल्डर को डिलीट करते हैं तो वो कहाँ पे जाके सेव होती है? तो आंसर होता है रिसाइकल बिन में। सिमिलरली अगर आप email से किसी मैसेज को डिलीट करते हैं तो वो ट्रैश फोल्डर में जाके सेव होती है, रिसाइकल बिन में नहीं। ये email का रिसाइकल है जिसका नेम है trash, trash folder. Once email has been sent, it is moved from the dash folder to the dash folder. बताइए, एक बार email भेजे जाने के बाद इसे किस फोल्डर से किस फोल्डर में लाया जाता है? तो राइट आंसर बनेगा ए, आउट बॉक्स से सेंट बॉक्स में। आपने एक email टाइप किया है और अभी तक उसे किसी को भेजा नहीं है, तो वो email आउट बॉक्स फोल्डर में होता है। जैसे ही उसे आप सेंड कर देते हैं, भेज देते हैं, तो वो आउट बॉक्स से उठकर सेंट फोल्डर या सेंट बॉक्स में आ जाता है। Emails that are created but not sent to the recipients are saved under dash folder of the mailbox. बताइए, जो email बनाए जाते हैं यानी कि लिखे जाते हैं लेकिन प्राप्तकर्ताओं को नहीं भेजे जाते हैं, वे मेल बॉक्स के किस फोल्डर के अंतर्गत स्टोर किए जाते हैं यानी कि सेव किए जाते हैं? तो राइट आंसर क्या होगा? सी, ड्राफ्ट फोल्डर एक ऐसा फोल्डर है email में जहां पे वो सारी email सेव होती है जिसे हम क्रिएट तो क्रिएट तो करते हैं लेकिन सेंडर को सेंड नहीं करते हैं। वो सारी email आपको ड्राफ्ट फोल्डर में मिल जाएगी। Storage area for email messages is called. Email messages के स्टोरेज एरिया को कहा जाता है? आंसर होगा सी, मेल बॉक्स। मेल बॉक्स कहते हैं email मैसेजेस के स्टोरेज एरिया को।
To send a received mail to another person you need to dash the message. किसी अन्य व्यक्ति को प्राप्त मेल भेजने के लिए आपको संदेश को क्या करना होगा? सपोज आपके मैनेजर ने आपको एक email सेंड किया है, आप उसी सेम email को अपने कलीग के साथ या कह सकते हैं जूनियर के साथ साझा करना चाहते हैं तो क्या करेंगे? आंसर होगा बी, फॉरवर्ड करेंगे। फॉरवर्ड करने से आप रिसिप्ट मेल को दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। Junk email is also called. Junk email को क्या कहा जाता है? करेक्ट आंसर है D, spam. Dash allows user to send a file with email. User को email से फाइल भेजने की अनुमति देता है ए, बी, सी या फिर डी। तो आंसर है डी, अटैचमेंट्स। अटैचमेंट्स यूजर को अलाउ करता है email के साथ किसी फाइल को सेंड करने में। यही सेम क्वेश्चन एग्जाम में कई बार इस तरीके से भी पूछा गया है। Which of the following icon is used to add an attachment to email? किसी email में अटैचमेंट जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किस आइकन का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आइकन के नेम दिए गए हैं ए, बी, सी और डी। तो आप एक बार अच्छे से रीड कर लीजिए, फिर बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। बी, पेपर क्लिप आइकन। यहाँ पे देखिए प्रैक्टिकल, तो ये क्या है, हमारा email बॉक्स है जहाँ पे हम email को टाइप करके दूसरे को शेयर करते हैं। अगर आप इस email के साथ एक फाइल भी भेजना चाहते हैं तो क्या करेंगे, यहाँ पे आपको नीचे में आना है, इस आइकन को कहते हैं अटैचमेंट। और इसे पेपर क्लिप आइकन क्यों कहते हैं, क्योंकि जो पेपर क्लिप का आई, पेपर क्लिप होता है जिस तरीके से वो दिखता है सेम उसी तरीके से ये अटैचमेंट वाला आइकन दिखता है, इसीलिए इसे पेपर क्लिप आइकन भी कहते हैं। इसकी मदद से आप email के साथ कोई फाइल अटैच करके सेंड कर सकते हैं। Which of the following is mandatory for sending an email? Email भेजने के लिए निम्नलिखित में से क्या अनिवार्य है? अनिवार्य का मतलब क्या है, उसके बिना आप email सेंड नहीं कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, बी, सेंडर मेल आईडी। ये मंडेटरी है, इसके बिना आप email भेज ही नहीं सकते हैं। बॉडी, अटैचमेंट, सब्जेक्ट ये सभी सेकेंडरी होते हैं, लेकिन सेंडर मेल आईडी यानी कि जिसे आप email भेजना चाहते हैं उसका मेल आईडी प्राइमरी है। यहाँ पे देखिए sender mail ID is mandatory to send email. Clear हो गया। बॉडी क्या है? Body is the part of mail that contains the actual mail data. जो एक्चुअल मेल डेटा होता है वो कंटेन करता है, और ये भी जो है एम्प्टी हो सकता है, यानी कि आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। Attachment is the file, attachment एक फाइल है that we want to share through the email, जिसे हम email के थ्रू सेंड करना चाहते हैं, इसे भी आप इग्नोर कर सकते हैं।
Subject is the main headline of the mail. Subject जो होता है ये मेल का मेन हेडलाइन होता है, यानी कि आपका email जो है किसके बारे में है, तो ये होता है, लेकिन आप इसे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन सेंडर मेल आईडी के बिना email नहीं भेजा जा सकता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको याद रखना है, first mail was sent by Ray Tomlinson to himself in 1971। पहला email रे टॉमलिंसन द्वारा भेजा गया खुद को 1971 में। Which of the following is the full form of BCC a field of email header? निम्नलिखित में से कौन सा email हेडर के क्षेत्र में बीसीसी का पूर्ण रूप है? तो बीसीसी का मतलब क्या होता है? Blind carbon copy. अब यहाँ से जो है क्वेश्चन कैसे बनते हैं ये हम देखते हैं आगे। इसका बताइए, what does CC in email stand for? तो बीसीसी का हुआ ब्लाइंड कार्बन कॉपी, सीसी होता है carbon copy. Correct answer B होगा। अब यहाँ पे देखिए, the dash field is used when you want to send an email to multiple recipients but do not want any of them to know about the other people you have sent them to. किस फील्ड का उपयोग तब किया जाता है जब आप कई यूजर्स को एक email भेजना चाहते हैं लेकिन नहीं चाहते कि उनमें से किसी को भी उन अन्य लोगों के बारे में पता चले जिन्हें आपने email जो है भेजा है। तो इसके लिए आप किस फील्ड का चयन करेंगे? दिया गया है सीसी, बीसीसी, डीसी, सीसीबी। तो डीसी, सीसीबी ये तो होता नहीं है। अब आया सीसी, बीसीसी में से, तो राइट आंसर क्या होगा? B, BCC. Blind carbon copy field का उपयोग तब किया जाता है जब कई यूजर को एक email भेजना चाहते हैं लेकिन नहीं चाहते कि उनमें से किसी को भी ये पता चले कि ये email और किसे किसे भेजा गया है। What is the email attachment size limit in Gmail? Gmail में email अटैचमेंट आकार की सीमा क्या है? तो करेक्ट आंसर होगा D, 25 MB। Gmail is the example of dash. Gmail जो है ये किसका एग्जाम्पल है? दिया गया है A email service, B database software, C है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और डी आपको दिया जाता है अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर। करेक्ट आंसर बताइए, तो आंसर होगा A email service. Gmail email service का एक एग्जाम्पल है या कह सकते हैं उदाहरण है। Which of the following statements about email is true? Email के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है?
ए, बी, सी और डी है। रीड कीजिए, आंसर क्या होगा? B, CC field can be empty in email, यानी कि email में जो कार्बन कॉपी फील्ड होता है इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। ये स्टेटमेंट email के बारे में सही दिया गया है। ए देखिए क्या कहता है, an email can not contain both PDF and zip file as an attachment. Email जो है पीडीएफ और जिप फाइल अटैचमेंट के रूप में कंटेन नहीं करता है। सी क्या है, email can not have more than 5 attachments. तो ये जो है स्टेटमेंट गलत दिया गया है क्योंकि email में 5 से ज़्यादा भी अटैचमेंट जो है हो सकते हैं। सी क्या, डी क्या है, to field in email can not be blank. ये जो है बिल्कुल सही दिया गया है, यानी कि आप email में टू फील्ड को ब्लैंक नहीं छोड़ सकते हैं। When sender and receiver of an email are on same system, we need only two dash. जब किसी email का सेंडर और रिसीवर एक ही सिस्टम पर होते हैं तो हमें केवल दो डैश की आवश्यकता होती है। तो हमें केवल दो यूजर्स की नीड होती है जब सेंडर और रिसीवर दोनों सेम सिस्टम पर हो। Dash is used for sending emails whereas dash is used for receiving emails. क्या कहा जा रहा है कि इनमें से किसका उपयोग email भेजने के लिए किया जाता है जबकि डैश का उपयोग email प्राप्त करने के लिए किया जाता है। तो email भेजने के लिए हम एसएमटीपी का उपयोग करते हैं और email को रिसीव करने के लिए हम पीओपी का यूज़ करते हैं या इस्तेमाल किया जाता है। अब इनके बारे में यहाँ पे डिटेल में देखते हैं। SMTP is used for sending emails where, whereas POP यानी कि POP is used for receiving emails. तो ये पहला पॉइंट हुआ। एसएमटीपी की फुल फॉर्म है simple mail transfer protocol, POP का फुल फॉर्म है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। अब देखिए SMTP is a set of communication guidelines. क्या है? कम्युनिकेशन गाइडलाइंस का एक सेट होता है SMTP that allow the software to transmit electronic mail over the internet, जो अलाउ करता है सॉफ्टवेयर को Internet पर इलेक्ट्रॉनिक मेल ट्रांसमिट करने के लिए। POP, post office protocol is an application layer internet standard protocol. POP क्या है? एक application layer internet standard protocol है जिसका यूज email क्लाइंट्स के द्वारा किया जाता है। किस लिए? To retrieve email from a mail server. Mail server से email को रिट्रीव करने के लिए।
Read the following statements about email and choose the correct option. यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है, पहले आपको रीड करना है फिर करेक्ट आंसर बताना है। पहला है the user name and the domain name are separated by at symbol. Second क्या है, email addresses are case sensitive. Right answer क्या होगा? बी होगा, one is true second is false. यानी कि एक email एड्रेस में यूजर नेम और डोमेन नेम को सेपरेट किया जाता है एट या एज द रेट सिंबल से। ये बिल्कुल सही दिया गया है। Email addresses are case sensitive, ये फॉल्स है। POP is an email related protocol. What is the full form of POP? अभी हमने आपको पीओपी का फुल फॉर्म क्या है, इसका यूज किस लिए किया जाता है, ये सारी चीजें आपको बताई है। अब बताइए कि इसका full form A, B, C और डी में से करेक्ट क्या होगा। तो आंसर क्या है? Yes, B, post office protocol, जो एक email रिलेटेड प्रोटोकॉल है जिसका यूज email रिसीव करने के लिए किया जाता है। Which of the following characters must be a part of an email ID? निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर email आईडी का हिस्सा होना चाहिए? तो राइट आंसर क्या होगा? D, at the rate symbol. ये जो है email एड्रेस का पार्ट होता है जो यूजर नेम और डोमेन नेम के बीचों बीच होता है। देखिए यहाँ पे डॉट भी करेक्ट आंसर है, लेकिन अगर ये एट का सिंबल दिया गया है तो यही करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि email में ये एक बार आता ही आता है। अगर ये विकल्प नहीं दिया गया है तब आप इस पे टिक कर सकते हैं। Email हेडर इज और are comprised of which of the following fields. Email header निम्नलिखित में से किस फील्ड से युक्त है? तो दिया गया है to, save, CC, BCC. अब बताइए ए, बी, सी और डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? D, first, third and fourth. Email header में टू होता है, सीसी होता है, बीसीसी होता है, लेकिन सेव नहीं होता है। Which of the following statements is और आर फॉल्स? यहाँ पे दो दिए गए हैं, ट्रू, फॉल्स बताना है। तो रीड करते हैं हम लोग। You can include as many addresses as you want in the to field of an email और as many addresses as are allowed by the emailing system. क्या कह रहा है? आप किसी email के टू फील्ड में जितने चाहे उतने एड्रेसेस शामिल कर सकते हैं, या email सिस्टम द्वारा जितने एड्रेसेस की अनुमति है उतने एड्रेसेस शामिल कर सकते हैं। सेकंड देखिए, the same email address can not be entered in both the to and CC fields. एक ही email एड्रेस टू और सीसी दोनों फील्ड में दर्ज नहीं किए जा सकते हैं। अब बताइए इनमें से फॉल्स कौन सा है, तो आंसर क्या होगा? ए, ओनली टू। क्या कह रहा है कि आप टू और सीसी दोनों फील्ड में सेम email एड्रेस जो है एंटर नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको बता दें कि आप कर सकते हैं, लेकिन एक ही email आप किसी को दो बार सेंड कर रहे हैं ये कोई मीनिंग नहीं निकलता है, इसीलिए इसे हम फॉल्स स्टेटमेंट कंसीडर करेंगे। लेकिन टू में आप जितने चाहे उतने email एड्रेसेस इंक्लूड कर सकते हैं, या फिर कह सकते हैं जितना आपका सिस्टम email सिस्टम सपोर्ट करता है उतना कर सकते हैं। कोई डाउट होगा तो पूछिएगा, फिलहाल आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a common email protocol? निम्नलिखित में से कौन सा एक सामान्य email प्रोटोकॉल नहीं है? तो आंसर होगा D, F T P. F T P का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट में लिख के बताइए। P O P three, S M T P, I map, ये सभी email के कॉमन प्रोटोकॉल हैं। Instant messaging is a type of email service that allows users to send messages and files to each other in real time. Instant messaging एक प्रकार की email सेवा है जो यूजर्स को रियल टाइम में एक दूसरे को संदेश और फाइलें भेजने की अनुमति देता है। अब ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स? तो आंसर क्या बनेगा? बी, फॉल्स है। इसे और डिटेल में यहाँ पे देखते हैं। Instant messaging and email are two different communication technologies, यानी कि इंस्टेंट मैसेजिंग और email जो है दो अलग-अलग कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज है। अब यहाँ पे देखिए email तो अलाउ करता है यूजर को to send messages and files asynchronously. इसका मीनिंग क्या होता है? तो देखिए means not at the same time और स्पीड और नॉट हैपनिंग टुगेदर, यानी कि जो सेम समय में नहीं होता है, यानी कि email आपको अलाउ करता है कि आप मैसेजेस और फाइल सेंड कर सकते हैं, कीजिए, लेकिन सेम टाइम में नहीं होता है, या कह सकते हैं सेम स्पीड में नहीं होता है, या सेम जो है एक साथ नहीं होता है। यहाँ पे मीनिंग दिया है the recipient may not receive the message immediately, यानी कि तुरंत वो रिसीव नहीं करता है जैसे ही आपने भेजा। अब इंस्टेंट मैसेजिंग समझिए, on the other hand allows real time communication between users, ये यूजर्स के बीच में रियल टाइम कम्युनिकेशन जो है अलाउ करता है through a chat interface where messages are send and received instantly. Chat app interface के थ्रू जहां पे मैसेजेस भेजे और रिसीव किए जाते हैं इंस्टेंटली, जैसे कि इसका एग्जांपल कहें तो व्हाट्सएप हो सकता है।
IMAP is a standard email protocol that stores email messages on a mail server and allows the end user to view and manipulate the messages. IMAP stands for. देखिए पूरा क्वेश्चन रीड करने के बाद आपको समझ में आता है कि यहाँ पे आई मैप का फुल फॉर्म क्या है ये पूछा गया है, लेकिन आई मैप क्या होता है ये यहाँ पे पूरी तरह से जो है डेफिनेशन दिया गया है, तो पहले हम इसे समझ लेते हैं। आई मैप एक स्टैंडर्ड email प्रोटोकॉल है जो email मैसेजेस को मेल सर्वर पर स्टोर करता है और एंड यूजर को मैसेजेस को व्यू एंड मैनिपुलेट करने की अनुमति देता है। अब बताइए आई मैप का मतलब क्या है? तो आंसर है C, internet message access protocol. यहाँ पे और डिटेल में देख लीजिए, क्योंकि अगर आपसे एग्जाम में पूछा गया या इंटरव्यू में पूछा गया व्हाट इज आई मैप, तो कैसे डिफाइन करेंगे? IMAP stands for internet message access protocol. In computing the internet message access protocol is an internet standard protocol. IMAP क्या है? एक Internet स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, यूज्ड की, यूज किया जाता है email क्लाइंट्स के द्वारा टू रिट्रीव email मैसेजेस। कहाँ से? A mail server over a TCP IP connection. It is the most commonly used protocol like POP3 for retrieving emails. ये email को रिट्रीव करने के लिए POP3 यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल वर्जन 3 की तरह सबसे अधिक यूज किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। It also follows the client और server model. Which of the following statements is incorrect with respect to writing email? Email लिखने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है? तो राइट आंसर यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं। A, we can not add more than one address in the to field. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। हमने एक क्वेश्चन भी देखा जहाँ पे आपको कहा गया था कि आप टू फील्ड में जितने चाहे उतने email एड्रेसेस को जो है ऐड कर सकते हैं, या कह सकते हैं जितना आपका email सिस्टम सपोर्ट करता है उतने email एड्रेसेस आप टू फील्ड में सपोर्ट कर सकते हैं। बी है we can leave the BCC field blank. तो हम बीसीसी फील्ड की अगर ज़रूरत नहीं है तो इसे खाली छोड़ सकते हैं, सीसी फील्ड को भी खाली छोड़ सकते हैं। डी क्या है, the to and CC fields are often used interchangeably, यानी कि टू एंड सीसी फील्ड जो होते हैं इसका यूज हम एक दूसरे की जगह पे कर सकते हैं। ये कुछ हद तक सही है, लेकिन टोटली जो है सही नहीं हो सकता है, क्योंकि टू फील्ड में हम email एड्रेस किसको, किसका टाइप करते हैं, जो प्राइमरी email रिसीवर होता है। सीसी फील्ड में जिसे हम उस email के बारे में इन्फॉर्म करना चाहते हैं उसे रखते हैं, लेकिन रिप्लाई का जो है हमारा पर्पस नहीं होता है कि हमें सीसी वाले बंदे से रिप्लाई चाहिए, ठीक है। बस इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि ये जो है कंपनी का email है जिसके बारे में आपको भी, आपके पास भी अवेयरनेस होनी चाहिए। The dash field indicates the sender's address, that is who sent the email. अब तो कोई डाउट नहीं होगा किस फील्ड सेंडर का एड्रेस जो है इंडिकेट करता है, अर्थात जिसने email भेजा है। तो आंसर क्या होगा? बी फ्रॉम। फ्रॉम फील्ड में सेंडर का email एड्रेस होता है जिसके द्वारा email भेजा गया है। इसी से रिलेटेड और एक प्रश्न है, the dash field of an email indicates the receiver of that email. किसी email का फील्ड उस email के रिसीवर को इंडिकेट करता है, उसे कहते हैं टू फील्ड। तो टू फील्ड में रिसीवर का email एड्रेस होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए, a block of text automatically added to the end of an outgoing email is called a dash. इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। किसी आउटगोइंग email के अंत में स्वचालित रूप से जोड़े गए टेक्स्ट के ब्लॉक को क्या कहा जाता है? तो उसे कहते हैं हम सिग्नेचर। सिग्नेचर में कौन-कौन सी चीज़ें होती है? सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि ये जो होता है email के एकदम बॉटम में होता है। डिटेल में डिस्कस करेंगे। Email signature is placed at the bottom of each email. Her email के बॉटम में यानी कि सबसे लास्ट में कह सकते हैं या सबसे नीचे जो है सिग्नेचर, email सिग्नेचर जो है होता है। अब email सिग्नेचर में कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूड हम करते हैं तो टेक्स्ट होता है, इमेजेस कर सकते हैं यानी कि कंपनी का जो इमेज होता है, इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस कार्ड अगर आपका है तो वो ऐड कर सकते हैं, कंपनी का लोगो लगा सकते हैं, और even an image of the hand written signature, आप अपना hand written, hand written signature भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप कहीं पे वर्क करते होंगे तो आपने देखा होगा जब आपके पास कोई email आता है तो लास्ट में रहता है थैंक्स एंड रिगार्ड्स, जिसके द्वारा email भेजा गया है उसका नेम होता है, उसका मोबाइल नंबर होता है, कंपनी का लोगो होता है। तो ये सारी चीज़ें सिग्नेचर में आती है जो एकदम बॉटम में होता है। Dash option helps you to save an unfinished email without sending it. किस विकल्प, कौन सा विकल्प आपको अधूरे email को भेजे बिना सहेजने में मदद करता है? तो इसके लिए हम क्या करते हैं, save as draft. Draft folder एक ऐसा फोल्डर है email में जो अनफिनिश्ड email को बिना भेजे सेंड करने की अनुमति देता है। What is the use of carbon copy और सीसी? कार्बन कॉपी का यूज क्या है, किस लिए उपयोग किया जाता है? तो first, second, third and fourth दिया गया है। राइट आंसर डायरेक्ट देखते हैं। Recipients are visible to all of the other recipients of the message in CC. प्राप्तकर्ता यानी कि रिसिपेंट सीसी में मैसेज के अन्य सभी यूजर के लिए जो है विजिबल होता है। यानी कि आप सीसी में सपोज 20 लोगों को रख दिया है, वो सारे लोग ये देख सकते हैं कि आपने ये email और किसे किसे भेजा है, विजिबल होते हैं एक दूसरे के लिए। अगर यही बीसीसी का यूज पूछता तो क्या होता, जस्ट उल्टा, यानी कि जितने लोग बीसीसी में डाले जाते हैं वो ये नहीं देख पाते हैं कि ये email आपने और किसे किसे भेजा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 42 देखिए, where is emails received और सेंट टू यूजर्स। यूजर को email कहाँ रिसीव या भेजे जाते हैं? तो आंसर होगा email एड्रेस। यूजर को email रिसीव, email एड्रेस के थ्रू यूजर को email रिसीव होते हैं और सेंड होते हैं, यही क्वेश्चन का मीनिंग है। Who invented email, email का आविष्कार किसने किया? तो आंसर क्या होगा, C Ray Tomlinson. In which year email was created? तो ये भी हमने आपको बताया था कि email किस वर्ष बनाया गया था, तो आंसर होगा सी 1971 में। एट और as the rate in an email address is used for dash. ये जो सिंबल आप देख रहे हैं ना, इसे एट कहते हैं या एट द रेट कहते हैं। इसका यूज जो है email में किस लिए किया जाता है? तो आंसर क्या होगा, A separate user name from ISP. ISP से यूजर नेम को सेपरेट करने के लिए। आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पे देखिए, at in email address is used to separate the user name from the domain name. At symbol का यूजर नेम और डोमेन नेम को सेपरेट करने के लिए यूज करते हैं, विच इंक्लूड द आईएसपी और email internet प्रोवाइडर। आईएसपी का फुल फॉर्म होता है internet service provider. Given below are two statements about electronic mail और email. नीचे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं email के बारे में। पहला है, you can create folders to store and organise your emails. आप फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने email को स्टोर करने के लिए और ऑर्गेनाइज करने के लिए, ये पहला कहता है। Second, you can add attachments of any file size to an email.
आप फाइल का कितना भी साइज हो उसे अटैचमेंट के रूप में ऐड कर सकते हैं। अब बताइए, in the light of the above statements choose the correct answer from the options given below. तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? सी होगा। Statement 1 is true but statement second is false. यानी कि हम किसी भी साइज के फाइल को email के साथ अटैच नहीं कर सकते हैं। इसका एक लिमिट होता है, कितना होता है ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। लेकिन आप एक फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने email को स्टोर करने के लिए और ऑर्गेनाइज करने के लिए। Which of these is required while signing up to email? Email पर साइन अप करते समय इनमें से किसकी आवश्यकता होती है? तो दिया गया है phone number, name, password, all of this. तो आंसर क्या होगा? डी, इन सभी की रिक्वायरमेंट होती है। There are many things that need to be filled when signing up for an email account. जब आप एक email अकाउंट के लिए साइन अप करते हैं तो आपको कई जो है चीज़ें की, चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। There are needed by the email service provider to check for authentic users. अब जो हमने देखा कि email, sorry, name, password, phone number, ये सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है, तो इसे हम किस, किस लिए ज़रूरत पड़ती है? तो email सर्विस प्रोवाइडर जो है चेक करता है कि आप ऑथेंटिक यूज़र हैं कि नहीं, इसलिए। A good password must contain, एक अच्छे पासवर्ड में क्या होना चाहिए? तो राइट आंसर क्या होगा? डी, ऑल ऑफ दिस, यानी कि capital and small case alphabets होने चाहिए, यानी कि कैपिटल में भी होना चाहिए और स्मॉल में भी होना चाहिए। एटलीस्ट वन नंबर, आपको कम से कम एक नंबर अपने पासवर्ड में ऐड कर लेना चाहिए। At least one alpha numeric characters, तो ये सारी चीज़ें एक गु-, अच्छे पासवर्ड की पहचान होती है। What will happen if the email does not contain the subject while sending? यदि email भेजते समय सब्जेक्ट शामिल ना हो तो क्या होगा? तो पहला कहता है A, mail will not be sent, यानी कि जो आप email भेज रहे हो वो नहीं जाएगा, सेंड नहीं होगा। बी है mail will be sent normally, यानी कि नॉर्मली सेंड हो जाएगा जैसे आप, अ, सब्जेक्ट ऐड करके भेजते हैं उसी तरीके से। सी कहता है prompt asking to email sent mail without subject, एक आपको प्रॉम्प्ट आएगा, यानी कि कह सकते हैं एक तरीके से आपको नोटिफिकेशन आएगा जो आपको बताएगा कि आप email जो भेज रहे हो वो बिना सब्जेक्ट का है। डी कहता है नन ऑफ दिस। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा सी होगा, prompt asking to send mail without subject.
देखिए ये तो बिल्कुल गलत है। कई सारे जो है मेल सर्विस प्रोवाइडर जो होते हैं जिसमें जो है नॉर्मली जैसे हम सब्जेक्ट इंक्लूड करके भेजते हैं उसी तरीके से अगर इंक्लूड नहीं करते हैं तो email नॉर्मली जो है भेजा सेंड हो जाएगा। और कुछ है जो आपको प्रॉम्प्ट देते हैं, आपको नोटिफिकेशन देते हैं। यहाँ पे देखिए, in most email clients like Google और Outlook, if you try to send email without a subject you will usually receive a prompt notifying you that the subject line is blank and asking you, you are sure you want to send the mail. यानी कि कई email क्लाइंट्स होते हैं जैसे जीमेल और आउटलुक, जिसमें अगर आप बिना सब्जेक्ट के email भेजते हैं तो वो आपको एक प्रॉम्प्ट जो है सेंड करते हैं जो आपको नोटिफाई करता है कि सब्जेक्ट लाइन जो है ये ब्लैंक है, क्या आप इसे ऐड करना चाहते हैं या फिर आप श्योर हैं आप इसे ब्लैंक भेजना चाहते हैं। अब देखिए, the absence of a subject has no impact on the delivery of the email. अगर आप अपने email में सब्जेक्ट जो है ऐड नहीं करते हैं तो ये email की डिलीवरी में कोई भी इम्पैक्ट नहीं डालेगा। email प्रोटोकॉल्स जैसे S M T P, P O P and I MAP do not require a subject for email to be sent. इन सभी प्रोटोकॉल्स में सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। In other words, the email will still be sent normally even if it doesn't contain a subject. Clear हो गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं और आते हैं क्वेश्चन नंबर 50 में। What is an email sent to multiple recipients at once called? एक साथ कई प्राप्तकर्ताओं को भेजे गए email को क्या कहा जाता है? तो आंसर क्या होगा? B, bulk email. Which of the following statements is true? निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट जो है सच्चा है, यानी कि सही दिया गया है? तो सबसे पहले हम करेक्ट आंसर देखते हैं, तो बी होगा, email ID is always unique. ये जो है बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। email आईडी जो होता है हर व्यक्ति का यूनिक होता है, किसी के जैसा सेम टू सेम नहीं होता है। अब ये देखिए, email ID can not have both lower case and upper case letters. तो email आईडी जो है लोअर केस और अपर केस में नहीं हो सकता, ये इनकरेक्ट दिया गया है, क्योंकि हो सकता है आपने देखा होगा कई सारे लोगों का ऐसा होता है। Email ID is generally case sensitive, तो ये भी इनकरेक्ट है। Email ID can not use dot character, तो email आईडी में डॉट भी होता है, तो ये भी जो है इनकरेक्ट दिया गया है, फॉल्स दिया गया है। What do we call the people we send an email to? हम जिन लोगों को email भेजते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो आंसर क्या होगा? ए, रिसिपेंट्स कहते हैं।
Unsolicited email messages sent for marketing purposes are called dash. Marketing purpose के लिए भेजे गए अनचाहे इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस को क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा सी, स्पैम कहते हैं, जो मार्केटिंग पर्पस से भेजे जाते हैं। Which of the following comprises the second part of an email address? निम्नलिखित में से किसमें email पते का दूसरा भाग शामिल होता है? तो आंसर क्या बनेगा? ए, डोमेन नेम। पहले भाग में क्या होता है? यूजर्स नेम। और यूजर्स नेम और डोमेन नेम को किसके द्वारा सेपरेट किया जाता है, अलग किया जाता है? तो एट द रेट सिंबल के द्वारा। तो ये सारी चीजें याद रखिएगा। Which of the following is never a part of an email address? निम्नलिखित में से कौन सा कभी भी email पते का हिस्सा नहीं हो सकता है? तो आंसर यहाँ पे बनेगा सी, स्पेस। आपने देखा होगा किसी भी email एड्रेस में स्पेस नहीं होता है, तो एट द रेट सिंबल होता है, डॉट भी होता है, अंडर स्क्वायर भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन स्पेस नहीं होता है। याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है एग्जाम में। तो इसी के साथ हमारा email से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपका स्टार्ट होता है मॉक टेस्ट। देखते हैं कि आप कितने क्वेश्चन के आंसर को सही से कर पाते हैं। वीडियो पसंद आया हो, अब तक अगर समझ में आया हो तो लाइक कर दीजिए। पहला प्रश्न देखिए जो आपका मॉक टेस्ट का है। Which of this is required to send email? Mail, mail भेजने के लिए इनमें से किसकी आवश्यकता होती है? ज़्यादा समय नहीं लेना है, दो से तीन सेकंड में आपको आंसर देना है। तो आंसर क्या होगा? A, email ID. Email ID जो होती है इसकी रिक्वायरमेंट होती है email भेजने के लिए। सेकंड देखिए, which of these can be done using an email? इनमें से कौन सा email का उपयोग करके किया जा सकता है? तो पहला आपको दिया जाता है शेयर डेटा, यानी कि email का यूज करके आप डेटा शेयर कर सकते हैं। बी है वैलिडेट अकाउंट्स कर सकते हैं, यानी कि आप अपने अकाउंट को वैलिडेट कर सकते हैं। सी है सेंड और रिसीव्ड email, आप email भेज सकते हैं या email रिसीव कर सकते हैं email का यूज करके। डी है ऑल ऑफ दिस। अब आंसर आपको बताना है। आपने बिल्कुल सही सोचा है, डी राइट आंसर होगा। Which of these services is owned by Google? इनमें से कौन सी सेवा गूगल के द्वारा स्वचालित की जाती है? तो आंसर क्या होगा? बी, जीमेल। जीमेल की फुल फॉर्म क्या होती है? ए, बी, सी और डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? जी, डी होगा Google mail. Which folder contains junk emails? किस फोल्डर में जंक email है?
राइट आंसर क्या होगा? सी, स्पैम। जंक email को हम स्पैम कहते हैं। तो अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि किस फोल्डर में जंक email है, तो email में आपने देखा होगा स्पैम फोल्डर होता है जिसमें सारी, जिसमें सारी जंक email होती है जो मार्केटिंग पर्पसेस से आपको भेजे जाते हैं। Is it possible to send images via email? क्या email द्वारा इमेजेस भेजना संभव है? यस, बिल्कुल पॉसिबल है, हमने डिटेल में देख लिया है। यहाँ पे देखिए OTP stands for, correct answer क्या होगा? A, one time password. Question number eight देखिए, which of the following folders is commonly used to store any deleted emails? निम्नलिखित में से कौन सा फोल्डर आमतौर पर किसी भी हटाए गए email को स्टोर करने के लिए उपयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या होगा? डी, ट्रैश फोल्डर का यूज हम डिलीटेड ईमेल्स के लिए करते हैं, यानी कि जो भी email आप अपने सिस्टम से डिलीट करते हैं ट्रैश फोल्डर में जाके सेव होती है। जंक जो है, जंक email ये स्पैम फोल्डर में होता है। ड्राफ्ट फोल्डर में ऐसी email होती है जिसे आपने टाइप तो किया है लेकिन भेजा नहीं है। सेंड फोल्डर में सेंड किए गए email होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखिए question number nine, which of this is not required to log in to email? Email में लॉग इन करने के लिए इनमें से किसकी नीड नहीं होती है? आंसर क्या होगा? बी, फिजिकल एड्रेस ये कभी नहीं माँगता है, आपसे email मांगेगा और आपका पासवर्ड माँगता है लॉगिन के लिए, लेकिन फिजिकल एड्रेस कभी नहीं माँगता है। यहाँ पे देखिए dash is to add an attachment to email. Email में एक अटैचमेंट जोड़ना है यानी कि ऐड करना है, तो आप किसका यूज करेंगे? यस, पेपर क्लिप आइकन का। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, an email attachment is referred to as. Email attachment को कहा जाता है the body of the email, email का body, the address of the sender, sender का एड्रेस कहते हैं, the address of the receiver, receiver का एड्रेस कहते हैं। डी है any document that can be attached and send with an email. Right answer क्या होगा? डी, email अटैचमेंट को कहते हैं any document that can be attached and send with email. ISP stands for, correct answer है B, internet service provider. Email address consist of dash parts. एक email पते में कितने भाग होते हैं?
आपने बिल्कुल सही सोचा है, करेक्ट आंसर सी होगा, टू पार्ट्स होते हैं। कौन-कौन से होते हैं कमेंट में लिख के बताइए। IMAP is an email related protocol. What is the full form of IMAP? IMAP एक email रिलेटेड प्रोटोकॉल है, इसका यूज किस लिए किया जाता है, ये क्या है, ये सारी चीजें हमने डिटेल में देख लिया है। आप सिर्फ बताइए कि आई मैप का फुल फॉर्म क्या है। आंसर क्या होगा? Internet message access protocol. Question number 15 देखिए, which of the following characters must appear exactly once in email ID? निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर email आईडी में बिल्कुल एक बार दिखाई देना चाहिए, यानी कि एक बार होना ही चाहिए। तो आपने बिल्कुल सही सोचा है, करेक्ट आंसर डी होगा, एट द रेट का सिंबल एक बार email आईडी में आता है। Email addresses separate the user name from the ISP using the dash symbol. Email पते किस सिंबल का उपयोग करके यूजर नेम को आईएसपी से अलग करते हैं, यानी कि डोमेन नेम से अलग करते हैं। करेक्ट आंसर बी होगा, at symbol. As of 2022 what is the maximum attachment size in Gmail? 2022 तक जीमेल में अधिकतम अटैचमेंट साइज क्या है? करेक्ट आंसर है सी, 25 MB। Question number 18 देखिए, which of the following protocols is used to receive email? यहाँ पे प्रोटोकॉल दिए गए हैं S M T P, H T T P, F T P, P O P three. आपको बताना है कि email प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है। तो आंसर क्या होगा? D, P O P three. P O P three का फुल फॉर्म क्या है? कमेंट में लिख के बताइए। आगे देखिए, the convenient place to store contact information for quick retrieval in an email is. Email में क्विक रिट्रीवल के लिए कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन स्टोर करने का सुविधाजनक स्थान है address book. Question number 20, emails from senders on your blacklist always go to the dash folder. आपकी ब्लैकलिस्ट में इंक्लूड सेंडर के email हमेशा किस फोल्डर में जाते हैं? सपोज आपको कोई बार-बार email में जो है email भेज भेज के परेशान कर रहा है, आपने उस सेंडर को जो है ब्लॉक कर दिया है, अब वो फिर भी आपको email भेज रहा है तो उसकी email किस फोल्डर में जाके सेव होगी ये आपको बताना है। तो आंसर क्या होगा? डी, स्पैम फोल्डर में। स्पैम फोल्डर में वो सारी email होती है जो मार्केटिंग पर्पस के लिए भेजे जाते हैं, जो जिसे आपने ब्लैक लिस्ट कर दिया है वो सारी सेंड की जाती है। तो ये सारी email जो है स्पैम फोल्डर में सेव हो जाती है। When sending an email the line describes the contents of the message. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। email भेजते समय कौन सी जो है लाइन जो email के कंटेंट को डिस्क्राइब करती है? तो दिया गया है टू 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 नहीं, टू सी सी कंटेंट्स सब्जेक्ट। तो आंसर बनेगा डी, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट लाइन जो है ये पूरे मैसेज को डिस्क्राइब करता है कि ये email किस पर्पस से आपके पास आया है। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, if you want to send the same email to more than one person you can type multiple email addresses separated by dash. यदि आप एक ही email एक से अधिक व्यक्तियों को भेजना चाहते हैं तो आप किससे अलग किए गए email पते टाइप करते हैं? तो आंसर होगा बी, कॉमा से अलग किए गए email पते टाइप करते हैं। यानी कि आप एक ही email कई सारे लोगों को भेजना चाहते हैं तो पहले हम क्या करेंगे, एक लोगों का, एक जन का email एड्रेस टाइप करेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे दूसरे का, इस तरीके से। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, what is the difference between CC and BCC when sending an email. तो सीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, बीसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये हमने देखा। सीसी का यूज़ किस लिए किया जाता है, बीसीसी का यूज़ किस लिए किया जाता है, ये भी हमने देखा। अब आप एक लाइन में बताइए कि सीसी और बीसीसी में क्या डिफरेंस होता है। ये आपको हमेशा जो है दिमाग में रखना चाहिए जब आप कोई email सेंड करते हैं। ये क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछ सकता है। तो राइट आंसर क्या होगा, D. BCC hides all of the recipient email addresses while CC does not. BCC क्या करता है, जितने भी रेसिपेंट होते हैं उन सभी के email एड्रेसेस को हाइड कर देता है, जिससे रेसिपेंट ये नहीं पता लगा पाते कि ये email और किसे किसे भेजा गया है। जबकि सीसी में जस्ट उल्टा होता है, जितने भी लोग सीसी में होते हैं सभी ये देख पाते हैं कि ये email और किसे किसे भेजा गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 पे आ जाते हैं। Sending an email is similar to, email भेजना जो है किसके समान है? तो आंसर होगा C, writing a letter. Email भेज रहे हैं यानी कि आप एक लेटर लिख रहे हैं। Question number 25, the first email was sent by dash to himself in 1971। पहला email 1971 में किसने खुद को भेजा था? तो राइट आंसर होगा ए, रे टॉमलिंसन ने।
तो 25 में से कितने क्वेश्चन को आपने सही किया है कमेंट में लिख के बताइए। ऑनेस्टली आपको बताना है, अगर आपने 25 में 10 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन जितने भी सही किया है ऑनेस्टली लिखिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपना फीडबैक देना नहीं भूलिएगा। पीडीएफ के लिए आप हमारे चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।